Daily current affairs के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज तारीख है सात नवंबर दो हज़ार अठारह। शुरुआत में ही मैं आप सबको एक बहुत ही शुभ, बहुत ही सुरक्षित और आनंदमय दीपावली की शुभकामनाएं देती हूं। आप स्वस्थ रहें, आपका साल बहुत अच्छा जाए, लक्ष्मी जी के साथ साथ सरस्वती जी की भी आप पर कृपा रहे। अब चलते हैं आगे और बात करते हैं कल की क्विज की। तो यहाँ पर पूछा गया है, भारत में कौन सा राज्य स्कूल छोड़ने का उच्चतम रिकॉर्ड रखता है? हाल ही में हुआ है ये सर्वे और पता चला है नागालैंड सबसे ऊपर है। भारत के तीन राज्यों का नाम दे जहां ईसाई धर्म प्रमुख धर्म है। मेघालय, मिजोरम और नागालैंड तीनों के तीनों जो हैं नॉर्थ ईस्ट के राज्य हैं। तमिलनाडु की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? जानकी रामचंद्रन। पहला प्रश्न, स्वच्छ गंगा के लिए राष्ट्रीय मिशन ने किसके साथ बाल गंगा मेला आयोजित किया है? तो ये आयोजित किया गया है एच सी एल के साथ। आंसर इसका ए है। एच सी एल फाउंडेशन ने हाथ मिलाए national mission for clean Ganga के साथ और German development agency G I Z के साथ, और उन्होंने ये बाल गंगा मेला, बाल मतलब बच्चों का, ठीक है, तो बाल गंगा मेला ऑर्गेनाइज करवाया जो एच सी एल का नोएडा कैंपस है वहां पर। और इसमें जागरूकता फैलाने की कोशिश की गई गंगा की साफ सफाई के बारे में, गंगा की रिजुविनेशन के बारे में, जल संरक्षण के बारे में। तो क्वेश्चन नंबर वन आंसर जो है हमारा ए है। अब यहाँ पर इससे संबंधित एक तस्वीर आपको दिखाते हैं, ये देखिए, ये इस समाचार से संबंधित तस्वीर है। अगला प्रश्न, दूसरा प्रश्न, हाल ही में बिहार कैबिनेट ने किस अस्पताल को विश्व के सबसे बड़े अस्पताल के रूप में पुनर्विकसित करने का अनुमोदन पारित किया है? तो कहां पर ये किसको डेवलप करेंगे? आंसर है इसका Patna medical college and hospital को इस तरह से विकसित किया जाएगा। जो बिहार के चीफ मिनिस्टर है नीतीश कुमार, उन्होंने हाल ही में मोहर लगाई कि रीडेवलप करेंगे पटना मेडिकल कॉलेज और अस्पताल को, और ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा अस्पताल हो जाएगा जिसमें सबसे ज्यादा बेड होंगे। तो बेड कितने होंगे? बेड होंगे five thousand four hundred sixty two beds होंगे। आज के टाइम में वहां पर कितने बेड हैं? आज के टाइम में तो वहां पर केवल one thousand seven hundred fifty four beds हैं, बढ़ाकर इतने ज्यादा कर दिए जाएंगे। इस पर खर्चा भी काफी ज्यादा आएगा, करीबन पांच करोड़ पांच सौ fifty five hundred forty crore, ये फिगर है, fifty five hundred forty crore का इसके ऊपर खर्चा आएगा। और आज के टाइम में करेंटली जो सबसे बड़ा हॉस्पिटल है जिसमें मैक्सिमम बेड्स हैं वो बेलग्रेड में है। तो क्वेश्चन नंबर टू के लिए आंसर है हमारा Patna medical college and hospital. इससे संबंधित आपको तस्वीर भी दिखाते हैं और न्यूज भी देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, ये है पटना चिकित्सा महाविद्यालय। अब आपको मैं मैप में पटना दिखा मैप में पटना जहाँ की राजधानी है बिहार, वो दिखाती हूँ। ये देखिए, ये है बिहार, ठीक है। अब बिहार के चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार हैं, गवर्नर हैं यहाँ लालजी टंडन। लेजिस्लेचर बाइकैमरल है यहाँ पर, लेजिस्लेटिव काउंसिल में पचहत्तर सीटें, लेजिस्लेटिव असेंबली में दो सौ तैंतालीस सीट्स। ऑफिशियल लैंग्वेज यहाँ पर हिंदी है। राज्यसभा में सोलह सीटें, लोकसभा में चालीस सीटें हैं। Bihar one of the oldest state, सबसे पुराने राज्यों में से एक है, ठीक है। और बिहार जो है, बिहार से हमने सन दो हज़ार में एक अलग राज्य बनाया था जिसका नाम है झारखंड। अगर मैं जनसंख्या की बात करूं, पॉपुलेशन की बात करूं, तो बिहार जो है वो थर्ड पोजीशन पर आता है। फर्स्ट पोजीशन पर कौन सा आता है? यू पी आता है। सेकंड कौन आता है ये काफी बार आपको बता चुकी हूं, वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। थर्ड पोजीशन पर पॉपुलेशन में आता है बिहार और फोर्थ पोजीशन पर जो है वहां पर आता है वेस्ट बंगाल, ठीक है। साथ ही साथ एरिया की अगर मैं बात करूं तो ये भारत का तेरहवें नंबर पर आता है, वो राज्य है ये। यहाँ पर छठ पूजा यहाँ का एक बहुत ही मेन फेस्टिवल है जो दिवाली के कुछ दिनों बाद मनाया जाता है। पटना में वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट वाईफाई रेंज है बीस किलोमीटर का। और बिहार के जो प्लेन एरिया है, बिहार का जो वहाँ पर प्लेन्स एरिया है वो काफ़ी ज़्यादा फर्टाइल है। गंगा, कोसी, गंडक नदी वगैरह यहाँ से बहती हैं और जो कोसी नदी है उसको बिहार का शोक भी कहा जाता है क्योंकि वो यहाँ पर फ्लड्स लेकर आती थी जिससे काफी तबाही होती थी। क्वेश्चन नंबर टू, ये जानकारी बिहार के बारे में। अब आपके लिए एक महत्वपूर्ण अनाउंसमेंट कि जो S S C C G L Pinnacle coaching है उनका जो बिग दिवाली ऑफर है वो थर्ड नवंबर से आठ नवंबर के बीच में सभी प्रोडक्ट्स पर पचास परसेंट डिस्काउंट दिया जा रहा है। हमने भारत का पहला Hard drive course start किया था क्योंकि हमारे इतने ज़्यादा वीडियोज़ हैं कि वो एक पेन ड्राइव में नहीं आ पाते हैं। ये चौदह हज़ार का कोर्स अभी इस पीरियड में सात हज़ार में ऑफर किया जा रहा है और जो S S C C G L दो हज़ार अट्ठारह और उन्नीस के लिए है वो इस समय दस हज़ार का कोर्स जो है वो पाँच हज़ार में ऑफर किया जा रहा है, जिसमें कि आपके tier one, tier two, tier three, tier four चारों कवर्ड होंगे दो साल के लिए, दो हज़ार अठारह दो हज़ार उन्नीस के लिए। किसी भी प्रकार की और जानकारी चाहिए तो यहाँ पर ये जो नंबर्स दिए हैं इन पर आप फोन कर सकते हैं, मेल डाल सकते हैं इस ईमेल आईडी पर और साथ में इस वेबसाइट को विजिट भी कर सकते हैं। सिमिलरली फ्रंटियर I A S के लिए भी I A S, H C S, R A S या फिर हरियाणा में जो नायब तहसीलदार का एग्जाम होने वाला है उनके लिए भी स्पेशल फेस्टिव स्कीम में पचास परसेंट का डिस्काउंट है थर्ड नवंबर से आठ नवंबर के बीच। उम्मीद है ये वाली जो दिवाली है आपके लिए बहुत सारी अच्छी खबरें लेकर आए। प्रश्न तीन, उत्तर पूर्व के निम्नलिखित राज्यों में से वो कौन सा राज्य है जो ड्रग्स के खिलाफ जंग घोषित कर चुका है? क्वेश्चन नंबर थ्री, आंसर है मणिपुर। मणिपुर वह राज्य है, मणिपुर सरकार ने यह डिक्लेयर किया है कि वो लोगों को ड्रग्स के प्रभाव से बचाएंगे क्योंकि काफी सारे लोग जो हैं इसकी चपेट में आ चुके हैं।
जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है वो गोल्डन ट्रायंगल के करीब है साउथ ईस्ट एशिया में, जो ड्रग ट्रैफिकिंग के लिए जाना जाता है। और यहाँ पर बहुत सारी भूमि जो म्यांमार के बॉर्डर के आसपास है वहां पर पॉपी कल्टीवेशन होता है, जिस वजह से ये सारी मुहिम छेड़ी गई है। मैप में आपको मणिपुर दिखाती हूं मैं। ये देखिए, ये जो छोटा सा राज्य है ये है मणिपुर और ये अपना इंटरनेशनल बॉर्डर शेयर करता है इधर म्यांमार के साथ। कैपिटल यहाँ पर इम्फाल है, सोलह डिस्ट्रिक्ट्स हैं। फीमेल गवर्नर हैं यहाँ पर नजमा हेपतुल्ला। चीफ मिनिस्टर है एन बीरेन सिंह जो बी जे पी के चीफ मिनिस्टर हैं। यूनिकैमरल लेजिस्लेचर है साठ सीटों का, राज्यसभा में एक सीट, लोकसभा में दो सीटें और हाई कोर्ट जो है वो मणिपुर हाई कोर्ट है। इसके अलावा और जानकारी मैं मणिपुर के बारे में बताऊंगी। यहाँ पर केम्बुल लामजाओ नेशनल पार्क है जो इकलौता फ्लोटिंग नेशनल पार्क है दुनिया में। यहाँ पर लोकटक लेक है जो कि लास्ट नेचुरल हैबिटाट है संगाई हिरन के लिए। संगाई हिरन जो है ये एक एंडेंजर्ड स्पीशीज में आता है और यहाँ पर biggest natural fresh water lake है नॉर्थ ईस्ट रीजन का जो कि लोकटक लेक है। यहाँ पर शिरुई नेशनल पार्क भी है। प्रश्न आ सकता है शिरुई नेशनल पार्क कहाँ है, तो वो लोकेटेड है मणिपुर में। ओके, मणिपुर का जो मणिपुरी डांस है वो क्लासिकल डांस में आता है। यहाँ की जो सबसे बड़ी रिवर है मणिपुर की वो बारक रिवर है और ये ओरिजिनेट होती है मणिपुर हिल्स में। ये थी सारी जानकारी इस प्रश्न के बारे में। अब हम चलते हैं प्रश्न चार पर, क्वेश्चन नंबर फोर। मेरे प्यारे प्रधानमंत्री, ये एक मातृ एशियाई फिल्म है जो कि रोम फेस्टिवल में प्रदर्शित की गई है। कहां पर इसको प्रदर्शित किया गया? तो आंसर है रोम फेस्टिवल। ओके, एक भारतीय फिल्म मेकर है राकेश ओम प्रकाश मेहरा, उन्होंने ये फिल्म बनाई है और ये इकलौती एशियन फिल्म है जिसको कि स्क्रीन किया गया रोम फिल्म फेस्टिवल में। ओके, मैंने हाल ही के एक वीडियो में बताया था कि बी बी सी ने एक लिस्ट जारी की है और उसमें hundred films of the last century जो है उनका नाम दिया गया है, उसमें एक भारतीय फिल्म भी है। ठीक है, आप उस फिल्म का मुझे नाम लिखकर बताइए कमेंट सेक्शन में, साथ में ये भी बताइए कि उन टॉप हंड्रेड में वो कौन सी पोजीशन पर थी। ओके, तो ये क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा जिसमें आंसर है रोम रोम फेस्टिवल में। मेरे प्यारे प्राइम मिनिस्टर, ये जो फिल्म है चार बच्चों की फिल्म है ये, जो एक स्लम एरिया में रहते हैं मुंबई में, और उनमें से एक बच्चा जो है वो अपनी मदर के साथ रहता है, सिंगल मदर है उसकी, और वो जो प्राइम मिनिस्टर है उनसे अपील करता है कि उनकी माँ के लिए एक टॉयलेट बनवाया जाए। ये जो फिल्म है ये ओपन डेफिकेशन के बारे में है। क्वेश्चन नंबर फोर आंसर हमारा सी है। चलते हैं पांचवें प्रश्न पर। यहाँ पर आपसे पूछा गया है पत्रकारिता में I P I International Press Institute Award दो हज़ार अठारह जर्नलिज्म में ये किसको दिया गया है? ये दिया गया है नम्रता आहूजा को। नम्रता आहूजा को ये पुरस्कार दिया गया है और नम्रता आहूजा जो है ये the week के साथ काम करती हैं। The week एक मैगजीन है, उनको ये पुरस्कार दिया गया है एक्सीलेंस इन जर्नलिज्म दो हज़ार अठारह के लिए। ये सीनियर स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट है विद the week magazine और इन्होंने नागालैंड के जो अंडरग्राउंड कैंप्स हैं उनके ऊपर एक स्टोरी की थी जिसके लिए इनको ये पुरस्कार दिया जा रहा है। इनको कैश प्राइज दिया गया है दो लाख रुपए, इनको एक ट्रॉफी वगैरह भी दी गई है। ठीक है, ये जो I P I India है, इसको इंस्टीट्यूट I P I India ने ये अवार्ड इंस्टीट्यूट किया था सन दो हज़ार तीन में। आपको मैं अब एक तस्वीर दिखा देती हूँ नम्रता आहूजा की। ये देखो, this pretty face is Namrata Ahuja, the Week magazine में है ये। अगला प्रश्न यहाँ पूछा गया है कि रिसेंटली जो इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के ऑनररी अवार्ड्स हुए, वो ये सेरेमनी कहाँ पर हुई है? हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय हॉकी फेडरेशन पुरस्कार दो हज़ार अठारह समारोह किस स्थान पर आयोजित किया गया? क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसको आयोजित किया गया नई दिल्ली में। क्वेश्चन नंबर सिक्स के लिए आंसर हमारा ए है। हाल ही के एक वीडियो में मैंने आपको बताया था कि नई दिल्ली में एक नए ब्रिज का उद्घाटन हुआ है, उस ब्रिज का नाम क्या है, आप मुझे ये लिखकर कमेंट सेक्शन में बताएं। ये था क्वेश्चन नंबर सिक्स। चलते हैं आगे। When is Ayurveda day celebrated throughout India? Bharat में आयुर्वेदा डे भी मनाया जाता है। इनफैक्ट कहते हैं आयुर्वेद की शुरुआत ही भारत से हुई है। तो ये आयुर्वेद दिवस कब पूरे भारत में मनाया जाता है? इसको मनाया जाता है फिफ्थ ऑफ नवंबर को, पांच नवंबर को मनाया जाता है। ये मिनिस्ट्री ऑफ आयुष जो है वो ऑब्जर्व करती है आयुर्वेदा डे एवरी ईयर, और ये मनाया जाता है धन्वंतरी जयंती धनतेरस के दिन। ठीक है, तो आंसर है इसका पांच नवंबर। यहाँ पर आपको ये भी बताना चाहूंगी कि वर्ल्ड सुनामी अवेयरनेस डे भी होता है एक, और world tsunami awareness day, tsunami तो एक प्रकार की ये समुद्र में तूफान आता है, तो वर्ल्ड सुनामी अवेयरनेस डे भी हम मनाते हैं फिफ्थ ऑफ नवंबर को। जो भी अतिरिक्त जानकारी दे रही हूँ आपको सारी मिलेगी pdf में, बस आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो pdf का लिंक है वहां से डाउनलोड करें। क्वेश्चन नंबर सेवन, अगला प्रश्न, आई सी सी, ठीक है, आई सी सी हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाला पांचवा भारतीय कौन है? Okay, I C C hall of fame में शामिल होने वाला पांचवा भारतीय कौन है? ये है राहुल द्रविड़, जो इंडियन क्रिकेट में जाने जाते हैं the wall के नाम से भी। राहुल द्रविड़ बन गए हैं fifth Indian to be inducted in the I C C hall of fame. Okay, और इनसे पहले जो और चार भारतीय क्रिकेट क्रिकेटर्स हैं उनके नाम जो इसमें ऑलरेडी हैं I C C hall of fame में, वो है सुनील गावस्कर, उसके बाद बिशन सिंह बेदी, कपिल देव और अनिल कुंबले। सुनील गावस्कर दो हज़ार नौ में, बिशन सिंह बेदी दो हज़ार नौ में, कपिल देव दो हज़ार दस में और अनिल कुंबले को इंक्लूड किया गया था दो हज़ार पंद्रह में। तस्वीर दिखाती हूं आपकी, ये देखिए राहुल द्रविड़ जी हैं सुनील गावस्कर के साथ। प्रश्न नौ, प्रश्न नौ में पूछा गया है कि भारत और जापान ने किस राज्य में जल विद्युत परियोजनाओं के लिए एक हज़ार आठ सौ सत्रह करोड़ रुपए के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, यानी किस राज्य में होने वाले हैं ये हाइडल पावर प्रोजेक्ट्स। आंसर है इसका West Bengal. Question number nine, answer is West Bengal. तो जापान का और भारत का एक ये समझौता हुआ, एक लोन अग्रीमेंट हुआ है जिसके तहत हाइडल पावर प्रोजेक्ट्स लगाए जाएंगे वेस्ट बंगाल में।
अंतिम प्रश्न, अंतिम प्रश्न में कहा गया है कि भारत और किस अन्य देश ने पर्यटन और खेल के क्षेत्र में सहयोग को मजबूत बनाने के लिए एम ओ यू पर हस्ताक्षर किए हैं। भारत ने ये हस्ताक्षर किए हैं साउथ कोरिया के साथ। क्वेश्चन नंबर टेन आंसर जो है हमारा वो है साउथ कोरिया। ठीक है, साउथ कोरिया कोरिया के साथ ये हस्ताक्षर किए गए हैं। ओके, टूरिज्म के क्षेत्र में भी और स्पोर्ट्स के क्षेत्र में भी। इसमें हम जो स्पोर्ट्स का क्षेत्र है उसमें कोचेज, एथलीट्स, एक्सपर्ट्स वगैरह जो है उनका एक्सचेंज होगा, साइंटिफिक और मेथोडोलॉजिकल मटेरियल वगैरह का एक्सचेंज होगा। तो हमने ये हस्ताक्षर किए साउथ कोरिया के साथ। मैप में आपको दिखाती हूं मैं साउथ कोरिया। अगर आप यहाँ पर देखें, इसको हम बोलते हैं कोरियन पेनिनसुला। ठीक है, अब पेनिनसुला क्या होता है? पेनिनसुला जो होता है एक ऐसा पीस ऑफ लैंड है जो तीन तरफ से पानी से घिरा है। इधर येलो सी है, इधर सी ऑफ जापान है, यहाँ पे भी पानी है, तो ये कोरियन पेनिनसुला है। ऊपर का जो पोर्शन है नॉर्थ में, उत्तर में, तो उसको हम नॉर्थ कोरिया बोलते हैं, नीचे वाले पोर्शन को साउथ कोरिया। नॉर्थ कोरिया की राजधानी प्योंगयांग और साउथ कोरिया की सियोल है। ठीक है, अब साउथ कोरिया जो है इसकी कैपिटल और लार्जेस्ट सिटी सियोल है। सियोल में एक बार एशियन गेम्स भी ऑर्गेनाइज हुए हैं। यहाँ पर ऑफिशियल लैंग्वेज जो है वो कोरियन है। यूनिटरी प्रेसिडेंशियल कॉन्स्टिट्यूशनल रिपब्लिक है। प्रेसिडेंट है मून जे इन। मुझे उम्मीद है आपको प्रेसिडेंट साहब का नाम याद रखने में दिक्कत नहीं होगी। प्राइम मिनिस्टर है ली नैक योन। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स इनका बहुत अच्छा है, दो हज़ार सत्रह के अनुसार ये बाईसवीं पोजीशन पर थे। और करेंसी है यहाँ पर साउथ कोरियन वन। ओके, तो ये थी जानकारी अंतिम प्रश्न के बारे में। आज मैं वीडियो पर अब आगे आपको स्टैटिक जीके के पोर्शन पर ले जाने से पहले एक मैसेज देना चाहूंगी। दिवाली का दिन है भाई, हर किसी के घर में दिवाली मने। ये बहुत अच्छा सा मुझे किसी ने भेजा, मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और आपसे गुजारिश है कि जो सड़कों पर चद्दर बिछाकर ऐसे साइड में बैठकर दिए वगैरह बेचते हैं उनसे ज़रूर कुछ खरीदें आप, बल्कि उन्हीं से खरीदें। बनाकर दिए मिट्टी के जरा सी आस पाली है, मेरी मेहनत खरीदो लोगों, मेरे घर भी दिवाली है। Sometimes these things can be so inspiring. अब मैं आ गई हूँ एडिशनल जीके पर। ठीक है, तो एडिशनल जीके पर आज मैं आपसे बात करूंगी निक नेम्स के बारे में। ठीक है, निक नेम्स क्या होते हैं? उपनाम जो दे दिए गए, जैसे रविंद्रनाथ टैगोर जी को हम गुरुदेव कहते हैं, पंडित मदन मोहन मालवीय जी को महामाना, खान अब्दुल गफार खान को फ्रंटियर गांधी या बादशाह खान, और खान अब्दुल गफार खान जो हैं ये प्रथम फॉरेनर हैं जिनको भारत रत्न मिला। वल्लभ भाई पटेल को हम लौह पुरुष कहते हैं। और एक और वीडियो में जब मैंने वल्लभ भाई पटेल जी के बारे में कहा था, इनको मैंने काफी सारे नाम बताए थे। इनकी एक जर्मन पॉलिटिशियन से भी तुलना की जाती है, वो कौन सा उपनाम है वो आप कमेंट सेक्शन में लिखें। जयप्रकाश नारायण को लोकनायक, लाला लाजपत राय को लायन ऑफ पंजाब या पंजाब केसरी, चितरंजन दास को देशबंधु, सी एफ एंड्रूज दीनबंधु, सुभाष चंद्र बोस नेताजी, सी राजगोपालाचारी राजाजी या सी आर, सरोजनी नायडू को नाइटिंगेल ऑफ इंडिया और सी एन अन्नादुराई को हम अन्ना के नाम से जानते हैं।
आ गए हैं क्विज फॉर the day पर। मेरे प्यारे प्रधानमंत्री एकमात्र एशियाई फिल्म है जो कहाँ प्रदर्शित की गई? लोकटक झील किस राज्य में स्थित है और गोरखपुर किस नदी के किनारे स्थित है? आप इन तीनों के जो आंसर्स हैं कमेंट सेक्शन में लिखिए। बीच बीच में जो मैं पूछती हूँ उसका भी आंसर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है, कमेंट सेक्शन में लिखो। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो बढ़िया लगा लाइक जरूर करें और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो अंत में एक बार फिर wish you all a very very happy Diwali. हो सकता है आज के वीडियो में पीछे कुछ थोड़ा बैकग्राउंड शोर रहा हो क्योंकि मैंने काफी वेट किया कि थोड़ा लेट नाइट में वीडियो बनाया जाए, लेकिन अब इस लेट नाइट में बना रही हूँ फिर भी पीछे थोड़ा बैकग्राउंड साउंड था। Kindly excuse me for that, I apologise for that. Wish you all a happy Diwali. Bye bye.